कि नमस्कार साथियो कैसे आप सब लोग आज के वीडियो लेक्चर सीरीज में हम डिसकेस करेंगे प्रिवेंटिव रुलीव अंदर एसारे पार्ट थर्ड चैप्टर नमबर गजावर प्रिवेंटिव रुलीव देट इस इंजंग्शन जैसे कि आपको पता होगा इंजंग् को तिए प्रफितो इंजंग्शन और आपकोडियो थे एंग्छन दैप मोग्य ममझाट ऍसच्ड ऑस्टनों आपकोडू लेप्स एंग ग्लांट थे।टे लेव प्रिवेंटिव फ्रॉर्ववज कर टेपको कि अट्यों थेडिवेंटिवें वी पन देट्वेंटिवेंट दगोट बाइं जंग्शन तैंप्रेरी और परपेच्वल डिस्क्रिशन अब दगोट मालग कोड़ की डिस्कृशनल पावर है ठीक है अगर प्राइम फसाइड केस बनता है दैन कोड ग्रांटेड अधरवाइस नौट इंजंग्शन ग्रांटेड अब इंजंग्शन की बात क का मतलब है इंजंक्शन इस तूरिस्त्रेइन अंडर एक्ससाइज आप राइस अंडर एक्ससाइज आप राइस प्रिवेंशन ऑप थेटन रॉंग्स रिस्टोरिशन अववेल लिटेट वजेशन और सीक्यूरिंग अपर्मानेंट इंजॉयमेंट अलाइट आफ समझ गे माले कि प्रोसेस जुडिशन प्रोसेस है जिसकी अगर कोट ऑडर करता है इंजेंशन का ऐधर परपेच्छल टेंपरेरी जिसे की प्रिवेंट किया जा सकता है किसी ठेटन को जो रॉंग ठेटन एक्कॉर्डिंग टू लॉओ आइंड रिस्टोर किया जा सकता है किसी थी फिर्योंगानिवट्वा सकता है किवेच्छिशन थेट वारिशन वे क्कॉटर लॉव ऑन्पटेैesch tas अगरů 16 सवी कोषए है लॉओ बंपारेष कॉट इंप लॉओ इंच्छ्वानिंग क veux अंडर ओर्डर 39 ऑफ सीपीची टैंप्रेरी इंजंक्शन का रलीफ अगर आप लेना चाहते हो तो उसकी जो एप्लिकेशन लगेगी वह अगडर 39 रूल 1 & 2 और चुपीची में आप फाइल करोगे ठीक है और टैंपरेरी इंजंक्शन मिस्ट वर्ट से पता लग रहा है कि यह तैंपरेरी पिरिट के लिए तैंपरेरी इंजंक्शन मतलब ऑदर पास करेगा कोड़ इस नोट डिक्री इस ओडर तैंपरेरी इंजंक्शन आप सच एस यह ताए और अंतिल फ्र्दर और फ्रदर आफ दीकोड ग्रद जो टैंपरेरी इंजंक्शन एक तरह नगा इंटरिम ओर रूडर होगा इंटरिम रलीफ होगा तो दीक है और और आयं तसे भी सुट में लेकिन कभी भी टैंपरेरी इंजंक्शन के आप ने तंपरेर्ली इंजंख्शन के आप्लिकेश्ण नहीं फाइल करोगे अब सूट के साथ टैम्परी निंजंख्शन के अफ्लिकेशन फाइल करोगे ठीक है इन डाट गेस सेकेंड perpetual injunction can be only be granted by the decree the difference भी आपको पता लग रहा है कि temporary injunction, temporary period के लिए interim period के लिए और जो perpetual injunction perpetual means permanent permanently restrained decree made at the hearing and upon the merit of the suit the defendant is there perpetually enjoyed from the assertion of a right or from the commission of that which would be contrary to the right of the plaintiff according to section 37 clause 2 37 clause 2 perpetual injunction, permanent injunction final order final decree pass merit of the suit that is final order by the decree and also moreover temporary junction पे रेस्टिकेटा order जो order होता है रेस्टिकेटा not apply because यह circumstances changes वाला circumstances है तो interim order है जिसमें changes circumstances रेस्टिकेटा not applicable but final जो रलीफ होता है पर perpetual injunction जो decree pass होती है then then रेस्टिकेटा applicable है the next is perpetual injunction तो temporary injunction हम discuss करेंगे CPC में जब CPC के lecture start हो जाएंगे that now perpetual injunction that is given under section 38 of SRA permanent prohibitary injunction का suit up SRA केंड़ और temporary injunction के application CPC order 39 subject to the other provision contained in or referred to by this chapter the perpetual injunction may be granted to the plaintiff to prevent the breach of an obligation existing in its favor whether expressly or by implication ठीक है देखो perpetual injunction का गांटर जब किसी की obligation है किसी परसन के फेवर में और वो उसको fulfill नहीं करा तो उसको restraint किया जा सकता है तो that's why आपे perpetually परमनती उसको restraint कर सकता है court may be granted मनलब आपका discussion power of the court देखो this is negative injunction this is called negative injunction negative injunction क्यों क्योंकि आपको restraint क्या जा रहा है आपको एक्ट कर रहे हो आपको उस act के लिए मना कर रहे हैं कि आप ये act मत करो court के order कर रहे हैं कि आप आज के बाद ये act नहीं करोगे तो मतलब legal obligation होने चाहिए परसन की नहीं सच obligation arises from contract the court shall be guided by the rules and provision contained in chapter 2 specific performance of the contract chapter 2 में आपने अर्ड़ी डिसक्स कर दिया previous lecture में तो आप section 10 के साथ अगर कोई obligation है obligation में legal obligation arises from the contract तो देन जो भी प्रवीजन chapter 2 में दे रहे हैं specific performance contract तो वो consideration factor third when the defendant inbuilt invades or threatens to invade the plaintiff's right to or enjoyment of property the court may grant a perpetual injunction in the following case namely where the defendant is trustee of the property for the plaintiff where there exists no standard for ascertaining the actual damage call likely to be caused by the invasion where the invasion is such that compensation in money would not afford adequately where the injunction is necessary to prevent a multiplicity of judicial proceeding दोस्तों याद रखना हैं यहां से mcqs बन जाता है प्रिलम्स के लिए आपको question आता है तो यह चारो option होंगे इसमें थोड़ा सा चैंज होगा सम्टाइम कि आता है इंजंक्शन इस नौट नेसेसरी लिखा होगा यहां पर कि प्रिवेंट मुल्टिपलिसिट अप्ड़िश्य पर से लिए इन चारों को एक गाइलाइन कोट के लिए इन चारों section 30 that is negative injunction मना आपको कोर्ट मना कर रहा है कि आप यह काम मत करो पॉजिटिव इंजंक्शन कि आप यह काम करो आप यह काम करो इसका जो डिफरेंस है वो मैं बताता हूं इस पॉजिटिव इंजंक्शन वें तो प्रिवेंट प्रिवेंट प्रीच अपन अब्लिगेशन इस न लुभर सक्राया को शुभर तो पैंजरि न था प्रफॉम जस तभर देन इस नी प्रकॉड सक्राया क सब्सक्राया वेंट तो यह काम में यह किस प्रॉजिव यह कि लूपर हुज टीम्यशन ओर्कॉजिव एंज-जस खीन पॉuchen प्रिवेंट अवरेंस. सबसेंख को एक्त परकुसेट एक्ट अपर यहां पर यहां पर यहां पर ये इंक्रोच कर दिया यहां पर एक वाल कंस्टुक्तぁक प्या वाल का किसकी लैंड पर एवे गोस्टू कोट एन इसने टेंपरेरी इंजंक्शन और प्रॉबिटेरी इंजंक्शन का सुट फाइल किया और टेंपरी इंजेक्शन की एप्लिकेशन पर लगाई साथ मैं तर्मालों सपोज अब मैं मैं आपको सब्सक्राइब सेक्शन थर्टी तो जैसे प्रॉबटी निजंग पर्मानेंट इंजंक्शन अब दिस लाइंड भी एवी लीगली इंक्रोच ठीक है उसकी लीगल उब्लिकेशन क्या है कि वह वहां पर एंक्रोच ना करें अब इसको रोका जा रहा है कि आप यह कंस्ट्रुक्शन ना करो आप यह कंस्ट्र कर रखिये दिवार जो वाल उसको हटाओ उसको डिस्ट्रॉय करो कि यहां कुछ एक्ट करने के लिए बोला जा रहा है ज्यान से समझना सेक्शन थर्टी एट में उसको मना किया जा रहा है कि आप यहां पर कभी भी कंस्ट्रॉक्ट नहीं करोगे जड़िस नेगटिव लिए यह positive injun Florian 38 में नगेटिव इंजन और लियन और परदेशंक्ट एंचान एं और अडेशन के सा साथ डेमेज्व एडिम प carrots कर सकते हैं, the plaintiff in a suit for perpetual injunction under section 38 or mandatory injunction under section 39 may claim damages either in addition to or substitution for such injunction and the court may if think with award such damages. लेको, court damage, आप damage claim कर सकते हो अपनी प्लेंट में जब प्लेंट बनाऊगे perpetual injunction के साथ damage भी claim कर सकते हो, addition में या फिर court in substitution आपको injunction की जगा damages दे सकते हैं, grant कर सकते हैं, वो depend upon the fact and circumstances of the case, no relief for damages shall be granted under this section until plaintiff has claimed such relief in the plaint, देखो, court अपने आपसे grant नहीं करेगा, आपको claim करना पड़ेगा, प्लेंट में, प्लेंट में आपको, प्रियर करना पड़ेगा from the court, provided that where no such damage has been claimed in the plain, the court shall at any stage of the proceeding allow the plaintiff to amend the plain on such term as maybe just for including such claim. तो अब अब बादर 6, Rule 17, अगर आपने चिक मालो अपोस ओर ओर ना पना प्रेजिनल चब अवन प्लाइन प्लाइन तो स्टेम नहीं ग्या पर लेटर आन यू पर आप अप्लाइन, यू लेटर आप नहीं था बादर आप नियू और यू दिया फिर अपने प्लाइन, आप एक बार है आपका बार मींस अगर आपका इंजंशन का सूट डिसमेस हो गया तो यूट नॉट डेमज़ फिर उस उस सैम कॉज और एक्षिन के लिए आप डेमज़ नहीं कर सकते हैं अगर आपका सूट डिस्वेस ओड़ा हो जाता है इंजंशन का दे नेक्स इस संक्राइफ आपके यहां कुछ सरकंस्टान डिस्ट दे रखिए रखी है इन सर कम्स्टांस में इंजंशन कैन डूट विग्रांट तो दोस्तों आपको यह याद करनी है ठीक है यहां से काफी क्वेशन रहते हैं प्रिलॉंग में यंद्ट सब्सक्राइब में भी कुछ लेते हैं नमबर वान तो रिस्ट्रेइड एनी पर्सन फ्रम प्रोसिक्टिटिंग जडिशन प्रोसेडिंग फैंडिंग एट दा इंस्टुटिशन अब दा सूर इन विच इंजंक्शन इस सौट अनलेश सच रिस्टेन इस नसेसरी तो प्रिवे एव इंजंटिशन पर इनलेश सच रिस एन्ससरी तो प्रिवन यस ओर्रवलों को सूट फाल कर राए सथए फिर फ्रेस इनीए नंट सेट कर रहती है तो मुल्लिशन प्रॉसिटिंग पर सब्सेटिंग एथर ब्सक्रीशन पर्सेटे उटर्वां पर व्ल्रिशन इसेट्ट or prosecuting any proceeding in a court not subordinate to that from which the injunction is solved okay see to restrain any person from applying to any legislative body election के लिए अप्लाइ कर रहा है तो आप उसको रस्ते नहीं कर सकते हैं to restrain any person from instituting or prosecuting any proceeding in a criminal matter सब्सक्राइब कर सकते हैं to prevent the breach of contract the performance of which would not be specifically enforced injunction गराण नहीं होगा to prevent the breach of contract the specific performance of which would not be specific just performance नहीं कर सकते आप to prevent on the ground of nuisance an act which is not reasonably clear that it will be your new sense jump a clear path aniki nuisance है कि नहीं अवां भी इंजंक्शन ग्राण नहीं होगा to prevent the continue breach in which the plaintiff has acquiesced मला जहां पे continue breach of plenty acquiesced कर दिया तो acquire कर दिया in that case you cannot claim injunction and injunction cannot be granted when equally officious relief can can certainly certainly be obtained by any other usual mode of proceeding except in case breach of trust मला उसके बराबर के आपको कोई और अली मिल गया है तो युकान आ इंजंक्शन गान्ट गान्टे if it would impede or delay the progress or complication of any infrastructure project or interfere interfere with the continue provision of relevant faculty facility related there to or services being the subject matter of such project amendment to a 2018 में इंफ्रस्ट्रक्चर के regarding वहां पे injunction cannot be granted already भी हमने previous lecture में discuss कर रखा है when the conduct of the plaintiff or his agent has been such a disentitle him to be assistance of the court में अगर अगर कंड़क्ट प्लेंटिफ अगरा का इसा हो या उसके जो भी एजेंट है when the plaintiff has no personal interest in the matter जब सब्सक्राइट मैटर्स का पर्सक्राइट रही नहीं है तो मतलब cannot be granted injunction then 42 injunction to perform negative agreement section 42 मन आपका क्या वोलता है negative engine negative injunction can negative injunction be grant of sector yes not withstanding anything contained in clause e of section 41 where a contract comprise an affirmative agreement to do to a certain act coupled with the negative agreement expressed or implied not to do a certain act the circumstances that the court is unable to compel specific performance of the affirmative agreement shall not preclude it from granting an injunction to perform the negative negative agreement provided that the plaintiff has not failed to perform the contract for his binding on it the goal section 42 applicable Marlowe suppose a teacher teacher हमारे institute में tutoring का काम करेंगे teaching का काम करेंगे ठीक है तो हमने agreement किया एक के साथ है कि आप हमारे institute में one year के लिए टीचिंग करो वान यर के लिए टीचिंग करो दिस पॉजटिव यह पॉजटिव एक काम दिया जा रहा है कि आप किसी दूसरे institute में नहीं आप एक साल तक किसी दूसरे इंस्टिवट में नहीं कर सकते मतलब negative agreement भी साथ में हो सकता है तो यह अन्डर सक्शन फॉर्टेटिव मन उनको रिस्टेइन क्या जा रहा कि आप दूसरे इंस्टिट में नौट टीज्ट तो एनी अधर इंस्टिटूट तो दिस इस नागेटिव इंस्ट इस आल अबाट आपका वेरक्ट लैंग्विज और सेक्शन अमने वेरक्ट प्रविजन अफ होल वेरक्ट अपने कर दिया यह सारे का बट ना नेक्स शेडियूल एक बार सब्सेक्टर फिक्या तो यहां फे अरड़ युक् struck सेच्छर समझने दर एके अरप्लाइब आपको ठोड़ा नेट्यूर्ट पर्हत बैस सरे घ्लाइट जाहें सकते हैं water and sanitation में with management water supply एक्सेक्ट यरी डाड एक्सेटरा विरормुणिकेशन इसमें मैन इसमین कॉम्णिकेशन प्रया जच्छे एक्सेक्टरे काँ यहां पर पे औह। अपि एक बार रेड कर लें तो इस तरह से आपको यह five category में डिवाइड किया गया और उन five category के आगे सब category डिवाइड कर रखा है तो कई बार पूछ सकते कि कितने category है आपके शेटियूल में तो फाइव ए ट्रांसपोर्ट एनरजी वाटर एंड सब्सक्राइब को यहां सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों अबाट आपका ऐसा रहे हैं अपने चैनल पे प्लेलिस्ट में जाके आप उन सभी लेक्टर को वाच कर सकते हैं ठीक हैं और फिर से मैं आप से रिक्वेस्ट करता हूं कि जो नए है चैनल पे प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वैल आइकन को प्रीज जुरूर क्लिक के जो ताकि नेक्स्ट वीडियो लेक्टर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और जिनने अल्रड़ी सब्सक्राइब है वहां पर वीडियो लेक्टर शुरू करेंगे और लिमिटेशन आक्ट के शुरू करेंगे स्टार्ट करेंगे तो आप बने रही है हमालेन जिदिशन कोचिंग इंस्ट्रिचूट के साथ और अपना वीरेक्ट प्रवीजन कंटिनू रखे धन्यवाद